देखे यह प्लान क्या होता है, सेक्षन क्या होता है, एलिवेशन क्या होता है, यह समझेंगे आपन ओके, तो प्लान में क्या होता है, पहले प्लान समझते हैं, प्लान क्या होता है तो उसका dimension सो करते हैं कि कितना लंबाई है कितना चोड़ाई है कितना में bedroom रखें और kitchen का size क्या होना चाहिए तो यह सब plan में सो करते हैं यानि कि planning में हम देखते हैं अगर drawing आपको मिलता है working drawing तो plan को पहले देखा जाता है अगर column का layout करना है या hall का layout करना है footing का layout करना है तो यह सब क्या plan में आपको देखना होता है उसका dimension चलिए हम आपको पूरा दिखाएंगे ओके तो देखिए हमाली जाए कि यह car park किया गया तो इसका dimension कितना होना चाहिए तो हम plan में देखेंगे 10 by 16 feet का दिया हुआ है यानि कि planning किया हुआ है कि 10 by 16 cut size छोडएंगे ओके तो यह आपका plan में पूरा size दिखेगा आपका horizontal distance को so किया जाता है plan में इतना simple से word में आप समझेए जब किसी चीज का layout करना होता है तो हम plan में so करते हैं और plan देखते हैं ओके जिसे bedroom का size कितना है kitchen का size window का size ओके डोर का size और window का size यहाँ अगर height की मैं बात करूँ कि window का height कितना है तो यह आपको section में दिखेगा अगर section अगर window के पास cutting करते हैं तो section में दिखेगा कि यह सबका height कितना है सिर्फ dimensions हो किया जाता है ok elevation के बारे में समझते है कि elevation क्या होता है जब आप घर बनाते है न तो देखे है माल लेजे कि front से अब का घर कैसा दिखेगा front view क्या होता है सामने से देखेंगे घर बनाके तो कैसा दिखेगा तो यह होता है आपका front view यानि कि Elevation यही होता है ओके Side से अगर हम देखते हैं कि Side View कैसा दिखेगा Side View देखेंगे, Back View कैसा देखेंगे और आपको Top से कैसा दिखेगा आपका घर यह भी देखते हैं तो देखे, Top से देखते हैं, Top से आपका कैसा घर देखेगा यह देखें गिखें यह- टॉप से यह आपका अगर अरो का निषान बनाए रहता है टॉप में देखते हैं सेक्षन के आगे देखते हैं जो कटिंग करते हैं ओके एरो का जिधर निषान रहता है तो क्या क्या दिखेगा अगर हम सेक्षन यहां से कट किये हैं तो यह आपका डोर का साइज दिखेगा डोर दिखेगा विंडो दिखेगा यह टीवी लगा हुआ टीवी दिखेगा और यह यह दोर दिखेगा यहां पर वास बेसिन लगा हुआ यह दिखेगा यह वाल यह जो देख रहे हैं आपका यह जो section Cutting की है है आपका यहां और ट्राइंग से और समझते हैं थोड़ा आप ध्यान दिजेगा कि यह जो है अभी ड्राइंग के according मैं समझाने जा रहा ह। ग्राउंड फलोर प्लोर प्लान है ग्राउड फलोर प्लान है अगर आपको ले आउट करना होता है मालनी आ जाए, तो क्या देखते हैं, प्लान देखते हैं, अगर इसका हाइट गर देखना होता है, तो हम सेक्षन में जाते हैं, तो सेक्षन आपको देखें, यहां पे जो red color के X और X लिखा हुआ है, तो यहां से ले करके यहां एक सेक्षन यह टॉप में देखेंगे, तो क् यह आपको section में मालूम चलेगा इसका elevation क्या होता है जैसे कि मैंने बताया कि top से कैसा दिखेगा side से क्या देखेगा यह सब elevation में होता है तो अब देखी इसका section देखेएं x x section देखेएं तो चलिए x section देखाएं ओके section x x देखेएं यानि कि हम कहां से cutting किया गया गया धिया धूटिजेए यहां से plan में यह वाला यहां से कट किया गया है तो यहां से दिखेंगे तो क्या क्या दिखेंगे यह देखिए आपका पूरा यहां के फ्रॉंट का जो भी है यह यानि कीचें से गुजरा हुआ है फिर यहां ट्वालेट देखेंगे यानि के वेंटिलेशन भी दिखेंगे आपका यह ट्वालेट में और यह स्काइब लेट चुछ बिखते यहां पर तो कीचन बाद पर है यहां पर तो यहां वाल पे happens आपको देखे गाया हलका सा एक वाल पे आपन कीचन देखे गाय यहा पर okay तो यह कितने ब characterization का यहने पूरा हाइट दिखेगा देखें आप यहाँ प्र का भी आप दीखेंगा तक जाता है, इसको cover slab डालते हैं, तो वो भी आपको दिखेगा, यह दिख रहे हैं, तो यह आपका section access दिखा, यानि कि नीचे तक दिखेगा, यानि footing जो डलेगा, उसका भी section दिखेगा आपका, तो पूरा यह देखिए, section में क्या होता है, आप थोड़ा ध्यान से देखिए, पूरा height, यानि कि height so करता है, horizontal distance नहीं, plan में horizontal distance so करता है, लेकिन यह जो section है, आपका section में क्या होता है, distance यानि height को so करता है, vertical height को, यह देखिए, आपका यहां से, यहां तक slab का height 3 मीटर दिया हुए, 3 मीटर दिया हुए, यह terrace से जो मम्टी बनेगा, इसका यह 3 मीटर दिया पूरा दिया हुआ, आपका देखिए, window का sill level 900 दिया हुआ, मैंने बताया ना, कि window का height कहां so करेगा, आपका section में, यह देखिए section है, यानि 1200 height दिया हुआ है, फिर इसे 900 दिया हुआ है, ति यह पूरा हम देखेंगे, यहां देखिए, संकन portion area में 300 down, यह जब vertical height को so करता है section म अब चलिए section देखिए section देखिए section yy जो cut किया गया है, यहां पे तो इधर देखेंगे, arrow connection आपका इधर है, इधर देखेंगे तो क्या देखिएगा, आपका steer दिखेंगा, ओके steer दिखेंगा, प्लस में यहां पे window है, steer का window भी so करेगा, वाल में ही, और प्लस में यह door दिखाएगा, ओके इधर देख रहे हैं, तो चलिए इसका section देखते हैं, तो यहां पे section देखिए yy section देखेंगे, तो देखिए पूरा मैंने बोला कि आपको steer दिखाएगा, steer दिखाएगा, यह door का height यह पूरा दिखाएगा, यह first floor पर यह ground floor पर यह पूरा height दिखाएगा लेंडिंग height कितना है, फिर लेंडिंग का 500 height दिया हुआ, फिर 900 इसके बाद window आएगा, steer पर मैंने बताया कि window है तो window दिखाएगा, फिर 900 यह पूरा height दिखाएगा है, और मैं भी देखिए यहां पे height दिखाएगा है, और देखिए यहीं opening है आपका steer वाला, ओके, जो landing के उपर जो door जो provide किया गया है 1200 तो वहीं सब दिखाएगा आपका section के तरुपर दिखाएगा, फिर वाई वाई देखेंगा, फोटिंग भी दिखाएगा यहां पे, ओके, पूरा label दिखाएगा इस तरह से, यह हुआ आपका section, अब चलिए हम देखते हैं elevation क्या होता है, elevation दिख जैसा कि मैंने आपको दिखाया, तो देखिए आपके यह जो है, तो इसका front से देखते हैं, का front में देखेंगे तक क्या क्या दिखेगा, यह देखिए विंडो दिखाएगा, यह सामने में सो करेगा, फिर यह स्टे आट सो करेगा, और यह भी window सो करेगा, और इसका top height तक, कितने height तक, यह जी प्लस वन है, तो जी प्लस वन तक यह सो करेगा, ओके, तो चलिए देखते हैं यह आपका, ओके चलिए, ओके देखिए, front side elevation, यह देखिए, main gate आपको सामने से देखेगा, और HDR यह देख रहा है, और आपका दोनों साइड में window, मैंने पता है ना, कि दोन elevation जब भी work कराते हैं, तो चज्जा कितना निकला हुआ, उसका projection कितना निकला है, elevation में ही मालूम चलता है, कि कैसा उसका projection है, ओके तो elevation में हम projection देखते हैं, कि मने कि छज्जा बाहर निकला है, कि नहीं निकला है, कितना देना है, यह सब elevation में आपको दिखेगा, जिससे देख city के ये tank भी है ओके ये आपका side elevation sorry front elevation हुआ अब side में देखे क्या दिखेगा back side में देखेंगे तो back side में आप यहाँ पर देखे थोड़ा plan को आईए plan को मैं दिखाता हूँ तो देखे ये back side है तो back side में आपको क्या दिखने वाला है तो ये दोनों ventilation का position दिखाएगा आपका और stair height पर गया है ये दिखाएगा ओके तो चली हम देखते हैं आपका ये देखे बैक बैक ओला ये देख लिएची यहाँ back elevation तो back elevation में मैं क्या बता है कि ये दोनों दिखाएगा अपलस में देखे एक center में जो आपका stair का window है ये stair का window है साथ में आपका ये देखे ये जो देख रहे हैं आप ये pipeline है यानि कि kitchen से जो toilet से जो pipeline है ये pipeline है और ये जो terrace से pipeline है rain water के लिए जो pipe है ये आपका pipeline सो किया गया है अब थोड़ा आप ये देखे लिजिए तो दिखाएगा ही है मम्टी यह दिखाएगा इस टेर के उपर तक अब देखे साइड वीव क्या होता है साइड एलिवेशन क्या दिखेगा थोड़ा ध्यान दीजिए प्लान में चलते हैं प्लान के कोडिंग ही सब कुछ बनता है तो देखे यह प्लानिंग के पास आ गए तो आप देखे यह साइड वीव यहां दोनों सेम है इधर भी और इधर भी दोनों सेम है तो किसी एक को देखते हैं यहाँ पे क्या दिखाएगा आपका विंडो सिर्फ दिखाएगा आप देखें साइट से अगर देखेंगे विंडो दिखाएगा और आपका कुछ नहीं दिखाएगा विंडो कहीं दिखाएगा और कितने हाइट तक गया है यह दिखाएगा तो चलिए आते हैं आपका साइट देखते हैं, side view देखिए, मैंने यह आपको बताया, यहाँ पर देखिए, ओके, देखिए, आपका side view दोनों window दिखाएगा, और यहाँ पर आपका stair का जो door दिखेगा, यह दिखेगा, और यह जो देख रहे हैं, आपका side से जो window है, उसका projection दिखा रहा है, window का projection दिखा रहा है थोड़ा यह देखेए कहां पर किसका दिखा रहा है आप थोड़ा समझेगा कि जब हम इसको इधर से इधर से देखेंगे तो आपको यह वाला इसका जो projection आएगा ना चाज़ जाए यह इसका location पोजीशन दिखेगा समझ है इसलिए यहाँ पे आपको दिखाया है कि side view में यह आपका देखें दोनों दिखा रहा है यहाँ पे यह देखें यह दोनों दिखा रहा है ओके तो यह देखें पाइपलाइन आएगा यहाँ से पाइपलाइन यह होता है plan, section, elevation आप समझे अगर आप सब को वीडियो मैं एक billing part start किया हूँ, घर कैसे बनाते हैं, step by step इसी drawing के recording आपको मिलेगा playlist में जाकर देखें house construction part 1, 2, 3, 4, billing कैसे करते हैं, quantity कैसे निकालते हैं, layout कैसे करते हैं, पूरा आपको मिलेगा civil side knowledge पे, okay मिलते हैं next वीडियो में